इसके मैं आपको शॉट में फीचर समझाता हूँ, यह फुली आटोमेटिक मशीन है, जैसे आप यह डोर ओपन करते हो, अंदर जो आटोमेटिक स्टेज है, वो बहार आ जाता है, फिर अगर मुझे गोल सेंपल टेस्ट करना है, आपको यह सेंपल लेके, यहाँ पे लेजर के वो पोरिशन आपको रख देना है, तो अभी यह रेडी है, अभी इसमें आपको कोई भी फिजिकल मैनुल सेटिंग्स नहीं करनी है, सिप आपको डोर क्लोज करना है, जैसी आप डोर क्लोज करते हो, आप कैमेरा पे देख सकते हो, स्टेज अंदर जाके अपने पोजिशन पे रुख गया है, अभी मुझे उसको हाइट उपर लेना या फोकसिंग करना है, तो मैं यह जो स्टेज कंट्रोल का विंडो है, यहां से उसको मैं मूव कर सकता हूँ, अभी आप देख सकते हैं कि मैं स्टेज को उपर मूव कर रहा हूँ, तो अभी मुझे करन यह है कि यह जो लेजर आप देख रहे हैं उसको सेंटर में लेना है, तो बाकी मशीन चाहिशा आपको लेजर सेंटर में लेकि रिए कोई मैन्योल वर्क नहीं करना है, आपको सिफ लेजर यह जब पास में आ जाता है, आपको फोकस पे क्लिक करना है, मशीन आटोमेटिक ल अब ये position ready है testing के लिए मैंने new sample पे click कर दिया आप देख सकते हैं यहाँ पे new block create हो गया है जो अब भी blank है और मैं यहाँ पे measure click कर रहा हूँ जैसी measure click किया आप देख सकते हैं कि अब भी testing start हो गया x-ray on हो चुके 44 second के लिए तो जब तक यह testing हो रहा है तो उसके जो results है यह एक side test की है second side है यह उसके results है और यहाँ पे उसका average है तो यह सारा data यहाँ पे record पे रह जाता है यहाँ पे time setting है अभी 45 seconds पे हमने set किया है आप easily यहाँ से time change कर सकते हो new sample आपको जब भी भी नया sample आप machine में रखते हो आपको new sample create करके new sample पे click करके create करना है block और यह start and stop का button है so very simple software इसमें ज़्यादा कुछ आपको करने की ज़रूत नहीं है जैसी आप सुबह machine on करते हो तो आपको standard sample रखे system adjust पे click करना है machine 45 seconds से one minute में खुद को ready कर लेती है तो अभी आप देख सकते हो कि 45 seconds खतम हुए first reading आ चुकी है 91.58 AU की result है अभी इसका actual reading में आपको दिखाता हूँ अभी JC में दोर फिर से